नमस्कार, बिहार में संपूर्ण शराबबंदी कानून को खत्म करने के लिए जीतन राम मांझी और नीतीश कुमार जैसे बड़े नेताओं ने एक बड़ा प्लान सेट कर लिया है। ऐसे में बिहार में कैसे किया जा रहा है संपूर्ण शराबबंदी कानून को खत्म, क्योंकि इससे हो रहा है गरीबों को बड़ा नुकसान। वीडियो को अंत तक जरूर देख लीजिएगा। आज की खबर बिहार के कुछ लोगों के लिए खुशखबरी तो कुछ लोगों के चेहरे पर मुस्कान की तस्वीरों को बिखेरने वाली हो सकती है। आइए आपको पूरी खबर विस्तार से बताएँगे, उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तीस हजार इस वीडियो पर लाइक टारगेट रखते हैं, उम्मीद है आप सभी पूरा कर दीजिएगा। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में लिए जाने वाले सभी फैसले 2024 लोकसभा चुनाव में बड़े इतिहास हासिल करने के लिए सभी कार्यकर्ता कार्यकर्ताओं और अन्य लोगों के शरीर में ऊर्जा भेद रहे और अन्य ताकतों के साथ लालू प्रसाद यादव भी बिहार में बीजेपी का सुपड़ा साफ करने के लिए एक बहुत बड़ा प्लान सेट कर रहे हैं, जिससे भारतीय जनता पार्टी किसी भी तरीके से लालू प्रसाद यादव के ऊपर हावी ना हो सके। लेकिन उससे भी बड़ी बात तो यह है कि अखिलेश यादव और राहुल गांधी की बन गई बात, इंडिया अलायंस के अंदर कैसे लड़ना है, सीटों का बंटवारा क्या होगा, मध्य प्रदेश से लेकर के सीट उत्तर प्रदेश में किसको कितना दिया जाएगा, इस पर लड़ाई तैयार कर ली गई है। इसके साथ चिराग पासवान ने लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास पासवान के तहत बीजेपी को भी जिया मजबूत करने का प्रयास बिहार में करते नजर आए। पर तेजस्वी युवा नेता के तौर पर उनको समर्थन में लाना चाहते हैं। सम्राट चौधरी ने कहा, सभी पन्ने और अखबार में छपेगा घोटाला कितना हुआ, तो सम्राट चौधरी पर भी इस वक्त तेजस्वी यादव भड़कते नजर आए। तेजस्वी ने कहा, चाचा का गारंटी तो पहले ले लीजिए, बीजेपी अगर गारंटी सबकी देती है तो। बड़ी खबर यह है कि पावर स्टार पवन सिंह ने लोकसभा चुनाव लड़ने के बेहद बड़े निर्णय से पहले अपने पारिवारिक रिश्ते को सुधारने का बहुत बड़ा निर्णय ले लिया है, जिससे अब अस्तित्व मजबूत हो रही है। अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश के समाजवादी पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं को अलर्ट रहने की बातें कह करके यह साबित कर दिया है कि उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी लोकसभा के चुनाव में बड़े जीत की उम्मीद लगा बैठी है। इसी के साथ दोस्तों आज की बेहद बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों पर नजर डालेंगे, किस तरीके से देश में आज जी हां महत्वपूर्ण तरीकों से बिजली की बढ़ती कीमत से देश की जनता आज परेशान होती नजर आ रही है। इसी के साथ जीतन राम मांझी ने मुख्य तौर पर शराबबंदी कानून में फंसने वाले गरीबों के बात और गरीबों के दर्द को बहाल करते हुए वो चाहते हैं कि बिहार में शराबबंदी कानून खत्म की जाए। साथ ही साथ दोस्तों मुख्य तौर पर प्रधानमंत्री आवास को लेकर के एक बेहद बड़ा आपको बात बताने वाले हैं। अगर आपको भी नहीं मिला प्रधानमंत्री आवास का पैसा तो कैसे मिलेगा, यह जानकारी पाने के लिए अंत तक जरूर देख लीजिएगा खबर को। इसी के साथ दोस्तों बता दें कि बिहार के आने वाली कई ट्रेनें रद्द, तो कोहरे के कारण कई ट्रेनों की जी हां टाइम टेबल बिगड़ी। ऐसे में यात्रीगण ध्यान देंगे, घरों से बाहर निकलने से पहले यात्रा का स्टेटमेंट जरूर ले लेंगे। दोस्तों बड़ी और महत्वपूर्ण बात तो यह है कि इस वक्त देश के जी हां समुचित व्यवस्थाओं के ऊपर एक बड़ी नजर पड़ती नजर आई और गाय पालने वाले लोगों के लिए, पशु पालने वाले लोगों के लिए सरकार एक सब्सिडी का बड़ा अनाउंसमेंट कर चुकी है। ललन कुमार सिंह ने भी राजनीतिक गलियारों में बड़े हलचलों को तेज कर दिया है। ललन कुमार सिंह का एक बहुत बड़ा निर्णय राजनीतिक तौर पर बहुत बड़े महत्वपूर्ण कार्यों को बताता नजर आ रहा है। मुख्य तौर पर आपको बड़ी खबर देंगे कि किस तरीके से आज बिहार के गरीबों के लिए सरकार ने अलॉट रूप से, जी हाँ, बहुत बड़े बड़े अनाउंसमेंट और चीज़ों को सामने लाकर खड़ा करने का बेहद बड़ा निर्णय कैसे ले लिया है। हिना साहब ने साफ तौर पर कहा कि अपने निजी कार्यों में व्यस्त थे, इसीलिए तेजस्वी यादव से मुलाकात नहीं कर पाए, लेकिन फिलहाल ऐसी कोई बात नहीं जिससे हमारी और राजद की दूरी दूर हो गई हो, एक दूसरे से हम बिछड़ गए हों या दूर हो गए हों। मुख्य तौर पर किसान आंदोलन के थमे हुए 48 घंटे से ज़्यादा का वक्त हो चुका है। अब किसान आंदोलन में एक और नया मोड़ आता नजर आ रहा है, जिससे किसानों के समर्थन में उठने वाली आवाज कुछ नया संदेश दे जाएगी। लेकिन बड़ी खबर नितिन गडकरी को लेकर के है। नितिन गडकरी ने कहा कि हम पद परिवहन विभाग संभालने के साथ ये बात साबित कर देते हैं कि जब भी जिसके साथ भी हमारा जो भी रिश्ता रहा या जिस तरीके से लोगों ने माना, उसी तरीके से हम खड़े उतरे हैं। तेज प्रताप यादव ने कहा, चचा और भतीजे के रिश्ते में सत्रह वर्षों के अंदर जो कार्य नहीं हुआ वह सत्रह महीनों में चाचा और भतीजे ने किया। यह बात साबित है, जग जाहिर है कि कितना हमने रोजगार दिया। नल जल योजनाओं में हुए घोटाले और नल, नल, नल जल योजनाओं का मुख्य तौर पर बिहार का हालात बद से बदतर होने पर भी सवाल खड़ा करने वाले जी हाँ लोगों ने मुख्य इस पर भूमिका निभाई। साथ ही साथ दोस्तों बताएंगे किस तरीके से योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश के सभी लोगों के लिए लोकसभा चुनाव को लेकर के बहुत बड़ी बधाई देते तो कुछ नेताओं को भी अलर्ट करते नजर आए हैं। इसी के साथ दोस्तों बात करेंगे बीएसपी यानी बहुजन समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में अकेले चुनाव लड़ करके बड़े पैमाने पर सीटों को हासिल करने के लिए लगातार कार्य कर रही है। हालांकि क्या होगा आगे बहुत बड़ा ये भी निर्णय है। साथ ही साथ दोस्तों नितिन गडकरी का एक और बयान, 24 घंटे के अंदर गड्ढे सभी भरे जाएंगे, कंप्लेन करने और इसके साथ एक पोर्टल बनाया गया जहां आप सड़कों के बारे में कंप्लेन कर सकते हैं, अपनी बातों को रख सकते हैं। ये बेहद बड़ी खबर है। दोस्तों शुरुआत करते हैं बेहद बड़ी और महत्वपूर्ण खबर से, और सबसे बड़ी खबर जीतन राम मांझी को लेकर आ रही है। जीतन राम मांझी चाहते हैं कि बिहार के गरीबों को जिस तरीके से प्रताड़ित किया जा रहा है, गरीबों के बारे में ना सोचते हुए गरीबों के हक और अधिकार की लड़ाई ना लड़ पाने वाले लोगों के सामने मुसीबत का पहाड़ है। इस बात को लेकर के जीतन राम मांझी ने स्पष्ट तौर पर एक कई नई ज्ञापन को भी सौंपा। जीतन राम मांझी ने बताया कि ये बहुत ज़रूरी था खुद को बनाना, लेकिन उतना भी ज़रूरी ये था कि देश को आगे बढ़ाना। दोस्तों इस पर भी जीतन राम मांझी ने कई बड़े बातों को रखा और जीतन राम मांझी मुख्य तौर पर लोगों से कहते नजर आए कि बिहार के शराबबंदी कानून में ज़्यादा से ज़्यादा गरीब जेल की सलाखों के भीतर पड़े हुए हैं, ये बात जग जाहिर। बड़ी खबर लालू प्रसाद यादव से लेकर के आ रही है। लालू प्रसाद यादव ने लोकसभा चुनाव में जी हां भारतीय जनता पार्टी को बिहार से विदा देने का ठान लिया है। शायद इसीलिए तेजस्वी यादव को आशीर्वाद देकर के जी हां आपको बता दें कि जन विश्वास यात्रा पर भेजा, जहां बिहार के सभी जिलों में जन विश्वास यात्रा करते नजर आएंगे और ऐसे में लोगों से मिलने जुलने और अन्य प्रकार के कार्यों को करते नजर आएंगे तेजस्वी यादव। तेजस्वी यादव को यह पता है कि बिहार के सभी हिस्सों में जाकर के जन विश्वास यात्रा और लालू प्रसाद यादव के संदेश को बताना उनके लिए कितना महत्वपूर्ण है। लोकसभा चुनाव में राजद के पास किसी भी तरीके से जी हां आपको बता दें कि वोट बैंकों की एक हुजूम होनी चाहिए, इसके लिए लालू प्रसाद यादव ने जबरदस्त ठान लिया है। बड़ी खबर।
सबसे बड़ी खबर तो यह है कि इस वक्त कहीं ना कहीं एक बेहद बड़ा प्रयास करते नजर आ रहे हैं अखिलेश यादव। समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता अखिलेश यादव ने भी यह बात साफ कर दिया है कि उत्तर प्रदेश में हमारी लड़ाई सिर्फ एक व्यक्ति से है और ये कहीं ना कहीं वो लोग हैं जो लोग विपक्ष को खत्म करने के लिए सभी जी हाँ, रास्ते में आने वाले कांटों को खत्म कर देना चाहते हैं। ये लोगों का मानसिक संतुलन को कुछ इस तरीके से है कि विपक्ष भगाओ, विपक्ष हटाओ, विपक्ष खत्म करो। जब देश के अंदर विपक्ष ना रहेगा तो संविधान की सुरक्षा कौन कर सकता है, देश की सुरक्षा कौन कर सकता है? गरीबों की आवाज उठाना आज अगर दुर्लभ हो रहा है तो आगे की बातों को आप कैसे मानते हैं? सबसे बड़ी खबर तो तेजस्वी यादव को लेकर के है। तेजस्वी यादव ने जन विश्वास यात्रा के दौरान सिवान में एक स्टेटमेंट दिया जो आज काफी तेजी से वायरल हो रहा है। तेजस्वी यादव ने कहा कि मैं तो आपसे कई बार बोल चुका हूं, आज भी कह रहा हूं कि तेजस्वी यादव के साथ नीतीश कुमार जी ने अच्छा कार्य किया और वो हमारे आदरणीय हैं, पर भाजपा वाले लोग क्या नीतीश कुमार से इस बात की गारंटी ले लेंगे कि फिर चाचा कभी पलटी नहीं मारेंगे? चाचा तो कभी भी पलटी ना मारने वाली बातों को अक्सर कहते नजर आते हैं। उनका हमेशा यह मानना है कि भारतीय जनता पार्टी और आरजेडी जिंदाबाद रहती है। ऐसे में तेजस्वी यादव के दिए गए बयान पर आज सोशल मीडिया में सुर्खियां और मीम्स बनता नजर आया। अब चाचा का क्या होगा भतीजे के साथ? सबसे बड़ी खबर तो इस वक्त विभागों को लेकर के अलर्ट सामने आ रहा है। जी आपको बता दें कि इस वक्त कहीं ना कहीं बिजली विभागों में एक बहुत बड़ा खेल सामने आया है, जहां आपके भी घरों में बिजली के बिलों में एक मोटा रकम देखने को मिल रहा होगा, तो यूनिट कई रुपए तेजी से बढ़ गई है। ऐसे में महंगे बिजली बिल देने के लिए आपको भी परेशान होना पड़ रहा है। महंगा बिजली बिल लोगों को परेशान करता नजर आ रहा है। यह बात साफ है कि देश में महंगाई का मार बिजली के विभागों पर अक्सर पड़ता नजर आया है। इस बार बिजली बिल कुछ अक्सर ज़्यादा तेज गति से बढ़ चुकी है। जिस बिजली बिल को कम से कम कीमतों के साथ यूनिटें कम होनी चाहिए थी, वह सरकारों ने ना सोचते हुए इस बिजली बिल को और महंगा और वृद्धि के तौर पर आगे बढ़ाया। बड़ी खबर सामने निकल कर के आ रही है इस वक्त ललन कुमार सिंह को लेकर के। ललन कुमार सिंह अलर्ट मूड में नजर आ रहे हैं। ललन कुमार सिंह ने कहा कि जेडीयू हमेशा से तत्पर थी अपने कार्यों के लिए, आज भी वो मजबूत है। पिछले कई वर्ष पुराने हमने अपने सभी रिकॉर्डों को देखा, जेडीयू का एक एक मानसिक और जेडीयू का एक ताकत हमेशा मजबूती से आगे बढ़ता नजर आता है। जेडीयू देश के लिए जानी जाती है, इस संविधान के लिए जानी जाती है। इस देश में जेडीयू की महत्वपूर्ण कई भूमिकाएं हैं, जिस बारे में अगर हम जितना भी जिक्र करें वो शायद कम हो सकता है। हालांकि इसके बारे में अपनी राय आप खुद भी शेयर कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा।
दोस्तों, बहुत बड़ी खबर तो यह है कि उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ ने लोकसभा चुनाव को जीतने के लिए प्लान सेट कर लिया है। इस बार योगी आदित्यनाथ ने अयोध्या से लेकर के अन्य सभी ऐसे कार्यों को मुख्य फोकस में लाया है और इन सभी कार्यों को मुख्य फोकस में ला करके वह हिंदुत्व के एजेंडे और अन्य वोटों के आधार पर अपनी राजनीति के गलियारों में ज़्यादा से ज़्यादा वोटों की संख्याओं को वृद्धि के तौर पर आगे बढ़ाने में लगे हुए हैं। ये उम्मीद की जा रही है कि देश के अन्य हिस्सों से भी ज़्यादा उत्तर प्रदेश में भाजपा का वोट शेयर प्रतिशत बढ़ेगा। हालाँकि ये बात अगर सब कुछ सिद्ध रही और कांग्रेस को झटका देने के लिए उत्तर प्रदेश में एक मजबूती तैयार की गई तो योगी आदित्यनाथ को भूमिका के तौर पर नेक्स्ट प्रधानमंत्री की उपाधि दी जा सकती।